नमस्कार, जोहार। युवाओं के भविष्य पर निर्धारित दूरदर्शन का यह कार्यक्रम और भी है राहें में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे इस कार्यक्रम का यही उद्देश्य रहता है कि हम आप तक युवाओं के भविष्य से जुड़े हर एक अपॉर्चुनिटी और हर एक दिशाओं से आपको अवगत कराएं। तो बस उसी प्रयत्न को थोड़ा और आगे बढ़ाते हुए आज हम एक ऐसे विषय के बारे में बात करने वाले हैं जो जाने अनजाने पता तो सबको होता है, लेकिन हाँ बहुत सारे मिथ के साथ। जी हाँ, आज हम बात करेंगे philosophy के बारे में, जिसे हम अ, हिंदी में दर्शन शास्त्र भी कहते हैं। तो आज हम एक बात करने वाले हैं इस विषय के बारे में कि इसमें क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या-क्या स्कोप है और साथ ही ये विषय है क्या। और इस विषय के ऊपर पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़ी हैं डॉक्टर आभा झा, जिनका हम हार्दिक स्वागत करते हैं। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं philosophy के बारे में, तो हम सबसे पहले चाहेंगे कि आप philosophy से जुड़े जो जो मिथ होते हैं, जैसे बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो अक्सर, यानी कि अगर हम किसी को दो बात ज्ञान में बोले तो लोग कहते हैं philosophy मत दो ज़्यादा। तो हम चाहेंगे कि सबसे पहले आप बताएं कि philosophy होता क्या है, इसमें क्या मतलब कि किस चीज़ की पढ़ाई की जाती है।
अ, सबसे पहले मैं चाहूँगी कि इस शब्द को, philosophy शब्द को पहले हम थोड़ा सा समझ लें।
जी।
Philosophy शब्द जो है वो फिलोस और सोफिया, इन दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है लव फॉर विजडम, अर्थात ज्ञान के प्रति प्रेम, ज्ञान के प्रति अनुराग।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसीलिए पाश्चात्य दर्शन के परिप्रेक्ष्य में philosophy का अर्थ हो जाता है ज्ञान के प्रति प्रेम, और भारतीय परिप्रेक्ष्य में दर्शन शास्त्र कहते हैं जो संस्कृत के दृश्य धातु से बना है, जिसका अर्थ है देखना, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है देखना, और इसकी परिभाषा दी जाती है दृश्यते अनेन इति दर्शनम, अर्थात जिसके द्वारा जाना जाए, देखा जाए, अर्थात जाना जाए, वह दर्शन है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो यहाँ जानने का अर्थ यहाँ मूल सत्ता के ज्ञान से है, तत्व ज्ञान से है। तो भारतीय संदर्भ में और पाश्चात्य संदर्भ में थोड़ा थोड़ी भिन्नता तो है, कितनी किंतु इतनी भिन्नता भी नहीं है कि दोनों में मेल नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो शाब्दिक अर्थ हो गया। और इसके बाद हम इसकी उत्पत्ति से पर अगर हम आते हैं तो हम सब जानते हैं कि जानना जानने की इच्छा या सोचना हम सभी का स्वाभाविक गुण होता है, मनुष्यों का स्वाभाविक गुण है सोचना। तो मनुष्य अपने आसपास की चीज़ों को जानना चाहता है और जिस तरह जैसे जैसे उसकी चिंतन शक्ति विकसित होती है, वह जीवन और जगत को समझना चाहता है, जानना चाहता है और यही दर्शन का जन्म होता है।
जी। यानी कि हम बोल सकते हैं कि philosophy एक ऐसा विषय है जहां हम अ, अपनी जो लाइफ है, फिर हमारे आसपास जितने भी कुछ है, उन सबको हम बहुत अच्छे तरीके से जान सकते हैं। उनका हमें बहुत ज़्यादा एक मतलब एक अंदरूनी ज्ञान होता है कि यानी कि इसके बारे में हम बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज हमें मिलता है कि मतलब रियल में क्या है।
हाँ बिल्कुल। हम्म।
यानी ये हमें एक जनरल इंसान से एक अलग बनाता है, एक यूनिक एस्पेक्ट देता है हमें।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि यह जीवन जगत, मनुष्य क्या है, यह जगत क्या है, मूलभूत सत्ता क्या है जिस जगत में हम रहते हैं, यह उनका अनुसंधान करता है।
हम्म। जी।
तो मैंने जैसा कहा कि मनुष्य की चिंतनशीलता से ही दर्शन का जन्म होता है।
जी।
और यह कहूँ कि दर्शन शास्त्र, यह जानना आवश्यक होगा कि दर्शन शास्त्र को सभी विषयों की जननी कहा गया है।
जी।
Philosophy is the mother of all subjects, क्योंकि जैसे जैसे मनुष्य की चिंतन क्षमता विकसित होती गई तो ज्ञान के क्षेत्रों और समस्याओं के विभिन्न पहलुओं को समझना उसके लिए जटिल होता चला गया, तो ज्ञान की अलग-अलग शाखाएं विकसित हुई।
जी। जी।
तो जैसे भौतिक जगत को समझने के लिए भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, वनस्पति शास्त्र जिसके द्वारा प्रकृति का अध्ययन होने लगा, शरीर विज्ञान, प्राणी शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र के द्वारा मानव शरीर का अध्ययन होने लगा।
हम्म। जी।
हम यह कह सकते हैं कि जिस तरह जब किसी माता के बच्चे जब परिपक्व होते हैं, उनका जब परिवार विकसित होता है तो वो अलग-अलग अपनी गृहस्थी बसा लेते हैं, उसी प्रकार दर्शन शास्त्र जो है, जो यह सभी विषयों की जननी है, philosophy is the mother of all subjects.
हम्म। जी जी जी। जी। जी।
और एक और चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगी कि एकेडमिक वर्ल्ड की जो सबसे हाईएस्ट डिग्री है वो भी डॉक्टर ऑफ philosophy ही होती है।
हम्म।
आप जानती होंगी ऑल ओवर वर्ल्ड यह डॉक्टर ऑफ philosophy जो है कुछ एक दो प्रोफेशनल कोर्सेज को छोड़ के सभी विषयों की जो उच्चतम उपाधि है वो डॉक्टर ऑफ philosophy होती है।
जी। जी जी। हम्म। हम्म। जी। तो जैसा कि हम जैसा कि हम जानते हैं कि हमें क्लास टेंथ तक ना बिल्कुल भी ज्ञान नहीं होता कि philosophy, सोशियोलॉजी या फिर बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट जो है एग्जिस्ट करते हैं। तो हम चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि philosophy की जो पढ़ाई होती है वो कब से स्टार्ट होती है, यानी कि आफ्टर टेंथ क्या ट्वेल्थ में इसकी पढ़ाई होती है या फिर ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन से स्टार्ट होती है, कब से इसकी पढ़ाई शुरू होती है?
दरअसल दर्शन शास्त्र की पढ़ाई अभी स्कूली स्तर पर तो नहीं कराई जाती है, हालांकि इसकी मांग अक्सर उठाई जाती है कि दर्शन शास्त्र तो एक ऐसा विषय है जिसे अनिवार्य रूप से स्कूली शिक्षा में शामिल होना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
और ये मैं कहूँ कि अभी जो न्यू education पॉलिसी जो 2020 में आई है सरकार की, उसमें आपको हैरत होगी यह जानकर कि इसमें 100 बार दर्शन शास्त्र शब्द का इस्तेमाल किया गया है।
हम्म। हम्म।
तो बहुत ज़्यादा इस पर जोर दिया जा रहा है कि दर्शन शास्त्र को शामिल होना चाहिए हमारे education में, हमारे करिकुलम में।
हम्म, हम्म।
फ़िलहाल इसकी पढ़ाई इंटरमीडिएट स्तर से होती है, प्लस टू स्तर से होती है और यह मानविकी संकाय के अंतर्गत आता है और उसके बाद उच्च शिक्षा में आप हाईएस्ट लेवल तक आप इसमें आगे कर सकते हैं।
जी। जी। अ, क्लास ट्वेल्थ में ये सब्जेक्ट जो होता है वो ऑप्शनल में होता है या फिर कंपलसरी सब्जेक्ट में रहता है?
यह एक ऑप्शनल विषय होता है। यह आर्ट्स जो बच्चे लेते हैं, जो विद्यार्थी, उसमें ये उनका चुनाव होता है। जिस तरह हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, उसी तरह philosophy भी इंटरमीडिएट स्तर पर कला के अंतर्गत है।
अच्छा। जी। अ, बच्चे अगर 12वीं के बाद philosophy में आगे बढ़ना चाहें, उनमें अगर उनको अंडर ग्रेजुएट की डिग्री चाहिए होगी, अगर वो करना चाहते हैं तो अ, उनमें उनको कौन-कौन से विषयों को पढ़ना पड़ेगा, क्या-क्या उनको जानना पड़ेगा philosophy में अंडर ग्रेजुएट कोर्स करने के लिए?
philosophy में बैचलर कोर्स करने के लिए इसकी जो शाखाएं हैं उसके बारे में मैं लग रहा है आपको बताना चाहूँगी।
हम्म, हम्म।
philosophy के अंतर्गत मुख्य रूप से इसकी पांच शाखाएं आती हैं।
जी।
एक तो मेटाफिजिक्स, जिसका मतलब जो तत्व मीमांसा कहलाता है हिंदी में, और इसका मतलब है मेटाफिजिक्स अर्थात फिजिक्स से आगे।
हम्म। अच्छा।
तो फिजिक्स जहाँ भौतिक जगत के अध्ययन तक अपने को सीमित रखता है, या भौतिक जगत की तह में जाके मूल तत्व के बारे में अध्ययन करता है, तो that is metaphysics.
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
इसके बाद एपिस्टेमोलॉजी, जिसे ज्ञान मीमांसा कहते हैं, यह मानव ज्ञान के स्वरूप, मानव ज्ञान की क्या सीमाएं हैं, उसकी क्या संभावनाएं हैं, उनका अध्ययन करता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
और फिर एथिक्स, नीतिशास्त्र, जो मानव आचरण का शास्त्र है, उसका अध्ययन होता है इसके अंतर्गत।
जी।
फिर तर्कशास्त्र आता है, लॉजिक, जिसमें हम विचार के नियमों के बारे में हम अध्ययन करते हैं, लॉजिकल रीजनिंग इत्यादि इसमें आते हैं।
हम्म। हम्म।
और फिर इसके बाद थियोलॉजी इत्यादि भी इसके अंतर्गत आते हैं, जिसको हम ईश्वर मीमांसा कहते हैं, और इसमें कॉस्मोलॉजी इत्यादि भी आते हैं। तो मुख्य रूप से मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी, एथिक्स, लॉजिक और philosophy ऑफ लैंग्वेज, जिसको हम भाषा दर्शन कर कहते हैं, ये सभी दर्शन शास्त्र के दायरे के अंतर्गत आते हैं जिनका अध्ययन किया जाता है।
जी। जी। अ, विषयों का ज्ञान तो ठीक है, वो तो हो गया, लेकिन जैसे 12वीं के बाद जब हम निकलते हैं स्कूल से तो कॉलेज जो लाइफ होता है वो मतलब इतने सारे कॉलेजेस है कि हम देख के कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ जाएं नहीं जाएं। तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है कि मतलब किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए। वैसे तो देखा जाए तो सभी कॉलेजेस अपने अपने फील्ड में, मतलब जो जो उनके फील्ड है उन सब में उच्च उच्चतम ही है, लेकिन philosophy के लिए क्या क्या कॉलेजेस बेस्ट माने गए हैं, अगर बात करें झारखंड में या फिर इंडिया में या फिर फॉरेन लेवल पे भी, कौन-कौन से कॉलेजेस ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं?
philosophy की पढ़ाई यूँ तो सभी राज्य और केंद्रीय विश्वविद्यालयों के अंतर्गत होती ही है, लेकिन इसकी बहुत अच्छी शिक्षा की बात करें तो दिल्ली विश्वविद्यालय में इसकी पढ़ाई है, जवाहरलाल नेहरू नेहरू यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ सोशल स्टडीज़ के अंतर अंतर्गत सेंटर ऑफ philosophy की पढ़ाई है, वहाँ दर्शन शास्त्र की पढ़ाई है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अतिरिक्त बीएचयू में इसकी बहुत अच्छी पढ़ाई है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में, कोलकाता विश्वविद्यालय में, जाधवपुर विश्वविद्यालय, इन सभी जगहों पर इसकी पढ़ाई काफ़ी अच्छी मानी जाती है।
हम्म। हम्म।
और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की हम बात करें तो मणिपाल यूनिवर्सिटी में भी दर्शन शास्त्र की पढ़ाई है और इसके अतिरिक्त और आप जहाँ हैं वहाँ भी इसकी पढ़ाई कर सकते हैं।
जी। अ, जैसे कि बहुत सारे कॉलेजेस में होता है कि हमें देना पड़ता है एंट्रेंस कोई भी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, तो अ, ये जो philosophy में हमें जब एडमिशन लेना होता है तो क्या इसके लिए भी कोई पर्टिकुलर एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है जो हमें ट्वेल्थ के बाद देना पड़ता है एडमिशन लेने के लिए, या फिर मेरिट बेसिस पे हो जाता है?
आजकल तो अभी भी ये एक एंट्रेंस परीक्षा शुरू हुई है, जो कॉमन एंट्रेंस परीक्षा है सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए है, तो उसमें आप किसी भी स्ट्रीम से करके इस टेस्ट में आप बैठ सकते हैं और ग्रेजुएट स्तर पर और पोस्ट ग्रेजुएट स्तर पर एडमिशन के लिए उसमें मेरिट वाइज ही सिलेक्शन होता है।
हम्म, हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा, अ, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, मतलब कितने मार्क्स होने चाहिए, कुछ ऐसे क्राइटेरिया है कि इतने परसेंटेज अगर बच्चे लाएंगे तो उन्हें आगे philosophy करने का मौका मिलेगा?
हाँ, यूँ तो अभी तक ऑनर्स स्तर की पढ़ाई के लिए सभी विषयों में फोर्टी फाइव परसेंट, पैंतालीस परसेंट की अनिवार्यता हो, होती रही थी, लेकिन अभी न्यू education पॉलिसी में चीज़ें बदल गई हैं।
जी।
तो अभी जो ये यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं उसमें आप, उसमें जो आपका प्रदर्शन होता है तो उसमें मेरिट वाइज आपको आपके चॉइस के हिसाब से उसमें आपको अलॉट किया जाता है यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट्स।
अच्छा। हम्म, हम्म। जी। अ, जैसे हमने देखा है कि मतलब बहुत बार ऐसा होता है कि ट्वेल्थ के बाद जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है वो घट के पचास प्रतिशत हो जाता है, तो कहीं ना कहीं इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न होता है वो जो पैसों की कमी हो गई, फाइनेंशियल कंडीशन हो गई, बहुत लोगों को उतना हम अफोर्ड नहीं कर पाते, बहुत सारे जो इतने ज़्यादा जो अनअफोर्डेबल कोर्सेज़ होते हैं। तो हम चाहेंगे कि हम अ, आप हमें बताएं कि जो philosophy है उसकी टोटल जो पढ़ाई में कितना खर्च आता है, अगर जैसे कि अगर ये काफ़ी इकोनॉमिकल अगर सब्जेक्ट है तो जो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे हैं वो एटलीस्ट वो भी अ, किसी ना किसी कोर्स में डिग्री ले सके। तो आप प्लीज़ बताएं कि philosophy की पढ़ाई के लिए कितने खर्च होते हैं?
philosophy की पढ़ाई बिल्कुल भी महंगी नहीं है, मैं ये बताना चाहूँगी।
हम्म।
वो किसी भी जिन विश्वविद्यालयों का मैंने अभी नाम लिया उन सभी जगहों पर भी इसकी पढ़ाई महंगी नहीं है, क्योंकि ये ये सभी सरकारी विश्वविद्यालय, केंद्रीय और राज्य विश्वविद्यालय हैं।
हम्म। जी।
तो केंद्रीय विश्वविद्यालयों में भी बहुत ही साधारण फीस पे एडमिशन होता है और वहाँ छात्रावास इत्यादि की भी सुविधा मिलती है, स्कॉलरशिप इत्यादि के भी वहाँ पर प्रावधान हैं। तो इन इसकी पढ़ाई बिल्कुल ही आजकल के प्रोफेशनल और टेक्निकल कोर्सेज से काफ़ी सस्ती ही है और इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी है अगर आप अच्छे से इस विषय की पढ़ाई करते हैं तो।
हम्म, हम्म। अ, जैसे कि पढ़ाई होने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होता है वो होता है नौकरी। तो हम चाहेंगे कि आप हमें पहले बताएँ कि philosophy की पढ़ाई करने के बाद हम प्राइवेट सेक्टर में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ है हमारे पास, किस किस स्तर पे हम काम कर सकते हैं अगर हमने philosophy में ग्रेजुएशन कर रखा है तो।
प्राइवेट सेक्टर की अगर बात करें तो जैसे बैंकिंग सेक्टर तो बिल्कुल प्राइवेट सेक्टर नहीं है, लेकिन आजकल बहुत सारी बैंकिंग सर्विसेज आ गए हैं जिनके लिए एग्ज़ाम्स होते हैं, एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होते हैं।
हाँ जी।
तो दर्शन शास्त्र में, philosophy में लॉजिक की पढ़ाई होती है जिसके जिससे लॉजिकल रीजनिंग बहुत डेवलप हो जाता है। तो बैंकिंग की जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो जो देते हैं विद्यार्थी, वो उसमें बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं, चूँकि लॉजिक पढ़ के उनका वो पार्ट जो है बहुत ही स्ट्रांग होता है और वो अच्छा प्रदर्शन उसमें कर सकते हैं।
हम्म।
बिल्कुल प्राइवेट सेक्टर की अगर हम बात करें तो पत्रकारिता के क्षेत्र में दर्शन शास्त्र विषय की पृष्ठभूमि के साथ बहुत ही अच्छा करियर बनाया जा सकता है, क्योंकि यह एक ऐसा विषय है जो कहते हैं अभिव्यक्ति क्षमता, विश्लेषण क्षमता, संप्रेषण की क्षमता इत्यादि जो है और तर्क कौशल इत्यादि विकसित होता है इस विषय के अध्ययन से।
हम्म। हम्म।
इसलिए पत्रकारिता के क्षेत्र में आप इसमें जा सकते हैं। और आजकल बड़ी-बड़ी कंपनीज जो हैं वो भी फ्यूचर एग्जीक्यूटिव के दौर के तौर पे वो मानविकी संकाय से ऐसी प्रतिभाओं की तलाश में हैं जिनमें ये प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड हो, तर्कपूर्ण कौशल हो, संप्रेषण क्षमता हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड इत्यादि के लिए वो प्रतिभाएँ आजकल तलाशती हैं।
हम्म, हम्म। अप्रोच, हम्म। जी। अ, ये तो बात हो गई प्राइवेट सेक्टर की। हम अ, कहीं न कहीं मतलब कितना भी हम कॉर्पोरेट सेक्टर में कमा लें, एक जो ललक रहती है कि काश सरकारी नौकरी में एटलीस्ट एक बार प्रयत्न ज़रूर कर लेते। तो जिन बच्चों ने philosophy से पढ़ाई कर रखी है, उनको उनके पास क्या अ, किस-किस फ़ील्ड में ज़्यादा स्कोप है? वैसे तो अगर देखा जाए तो कोई भी गवर्नमेंट जॉब के लिए रेस्ट्रिक्शन नहीं होता है, लगभग अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप एलिजिबल होते हो। लेकिन अगर philosophy से पढ़ाई कर रखी है तो ऐसे कौन-कौन से सेक्टर है गवर्नमेंट सेक्टर में जिसमें हमें ज़्यादा हम एक फेवरेबल पोजीशन में रह सकते हैं, हमें ज़्यादा लाभ हो सकता है, ऐसे कोई अगर सेक्टर है तो आप हमें बताएँ।
Philosophy की पढ़ाई करके आप सभी गवर्नमेंट सेक्टर की जो भी नौकरियाँ हैं सभी के लिए आप प्रयास कर सकते हैं।
हम्म।
और यह किन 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 क्षेत्रों के लिए बहुत बेहतर विषय है वो मैं बताना चाहूँगी।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो अगर आप टीचिंग के फील्ड के बारे में मैं बता दूँ कि इससे आप हायर स्टडीज़ में जब आप उच्च शिक्षा हासिल करते हैं तो आप मास्टर्स के बाद आप जो यूजीसी की नेशनल नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होती है, नेट क्वालिफाई कर सकते हैं, जिसमें आप जेआरएफ अगर आप हासिल कर पाते हैं तो दो तीन साल के लिए आपको शोध के लिए वहाँ स्कॉलरशिप फेलोशिप मिलता है और उसके बाद आप लेक्चरशिप के लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए।
हम्म। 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 अच्छा।
और उसके बाद भी और अगर आप यूजीसी नेट नहीं क्वालिफाई कर पाते हैं तो भी आईसीपीआर भी फेलोशिप देती है।
अच्छा।
Indian Council of Philosophical Research है भारत सरकार की भारतीय दार्शनिक अनुसंधान परिषद, वो भी अपने शोध, शोधार्थियों के लिए फेलोशिप का प्रावधान करती है।
हुँ।
और इसके बाद भी जब आप पीएचडी कर लेते हैं, अर्थात आप जब डॉक्टरेट कर लेते हैं, उसके बाद भी पोस्ट डॉक्टोरल फेलोशिप का भी प्रावधान आईसीपीआर इत्यादि के द्वारा है।
जी।
उसके बाद भी आप तीन से पाँच साल तक के लिए अगर आप तब तक नौकरी में विद्यार्थी या शोधार्थी नहीं आ पाते हैं तो आप पुनः आगे के पोस्ट डॉक्टोरल रिसर्च के लिए भी वो एनरोल हो सकते हैं, जिसके लिए फेलोशिप का प्रावधान भारतीय दार्शनिक अनुसंधान परिषद के द्वारा दिया जाता है।
हुँ, हुँ। जी।
तो ये तो हो गई शैक्षणिक क्षेत्र में करियर बनाने की बात।
हुँ, हुँ।
अब हम सिविल सर्विसेज की बात करते हैं, चूँकि इसका भी क्रेज़ रहता है अक्सर जो मानविकी या समाज विज्ञान इत्यादि से करते हैं, उसके लिए दर्शन शास्त्र सिविल सर्विसेज के लिए बहुत ही अच्छा विषय है, ये मैं बताना चाहूँगी।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ।
आजकल जो इंजीनियरिंग इत्यादि क्षेत्र के युवा भी हैं, इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करके भी philosophy as an optional subject लेते हैं और बहुत अच्छे रैंक से ये यूपीएससी में सफल हो रहे हैं, ये मैं आपको बताऊंगी।
जी।
तो जो दर्शन शास्त्र अगर शुरू से ऑप्ट करते हैं तो उनके लिए वो तो काफ़ी अच्छी स्थिति में होंगे इसकी तैयारी के समय।
हुँ।
आजकल का जो सिलेबस है, यूपीएससी का सिलेबस है, उसमें सोशल स्टडीज़ के अंतर्गत एथिक्स को शामिल किया गया है।
हुँ, जी, बिल्कुल।
चूँकि इस तरह की आवश्यकता महसूस की गई कि ये ये इथिकल नॉलेज जो है वो हमारे ब्यूरोक्रेट्स में होना चाहिए, तो वो नीति शास्त्र की व्यावहारिकता की भी वो तलाश करते हैं, इसके व्यावहारिक ज्ञान की भी तलाश करते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो जो चूँकि एथिक्स जो है वो दर्शन शास्त्र की ही एक शाखा है, तो उसका अध्ययन दर्शन शास्त्र का अध्ययन करके जब विद्यार्थी यूपीएससी की परीक्षा में सम्मिलित तो होंगे तो वो निश्चित रूप से बेहतर स्थिति में होंगे, चूँकि वो मूलभूत अवधारणाओं के बारे में उन्होंने अध्ययन किया होगा, उन्होंने विचारकों को, दार्शनिकों को पहले पढ़ा होता है और वो वहाँ बेहतर स्थिति में होंगे।
हुँ। हुँ। जी, बिल्कुल।
इसके अतिरिक्त वो जो निबंध का पत्र होता है यूपीएससी में, वहाँ भी दर्शन शास्त्र की पृष्ठभूमि के जो बच्चे हैं वो निश्चित रूप से उसमें उनकी अभिव्यक्ति बेहतर होती है।
हुँ, हुँ।
क्योंकि हमने देखा है कि जो प्रतियोगिताएं अक्सर होती हैं विश्वविद्यालयों में, उसमें जो वाद विवाद प्रतियोगिता होती है, भाषण प्रतियोगिता होती है, उसमें जो दर्शन शास्त्र के जो अच्छे बच्चे हैं वो बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं। इसलिए वो निबंध वाला जो यूपीएससी का जो वो होता है पत्र होता है उसमें दर्शन शास्त्र की पढ़ाई करके उसमें भी उन्हें निश्चित रूप से बेनिफिट मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है।
जी। अ, अगर मतलब जैसे बहुत सारे ऐसे डिप्लोमा कोर्सेज़ होते हैं जो कि अगर हम सब्जेक्ट के साथ में करते चले तो हमारा जो सब्जेक्ट में पकड़ है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और साथ ही हमें बहुत सारे जो और भी जो अलग-अलग जो फ़ील्ड है वो हमें अ, हमारे लिए उसके पास रास्ता खुल जाता है। तो क्या ऐसे कोई सब्जेक्ट है जिसमें हम डिप्लोमा करेंगे philosophy की पढ़ाई करते हुए तो मेरे पास और भी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आ सकते हैं, ऐसे कुछ डिप्लोमा कोर्सेज़ भी हैं क्या?
ए, एक चीज़ मैं थोड़ा मैं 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 पिछले प्रश्न पर ही और एक बात कहना चाहूँगी कि बैंकिंग बैंकिंग सेक्टर में लॉजिकल रीजनिंग जो होता है वो हमारे यहाँ बच्चे इथिक्स के अंतर्गत पढ़ाई करते हैं।
हुँ। हुँ। जी।
तो जो इथिक्स पढ़ के वो लॉजिकल रीजनिंग उनका बहुत ही स्ट्रांग हो जाता है, जो वो बैंकिंग की प्रतियोगिता परीक्षाओं में वो बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, उनके लिए बहुत आसान हो जाता है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
इसके अतिरिक्त जो नेट परीक्षा की जो हमने बात की उसमें पहला पत्र जो होता है वो कॉमन होता है, सभी मानविकी संकाय इत्यादि के सभी विषयों के लिए पहला पत्र कॉमन होता है और दूसरा उनके अपने विषय से संबंधित होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो पहले पत्र में भी कुछ भाग ऐसे होते हैं जो लॉजिनिक लॉजिकल रीजनिंग इत्यादि से संबंधित होते हैं और इसमें भी दर्शन शास्त्र के विद्यार्थी बेहतर स्थिति में होते हैं और वो अच्छा प्रदर्शन करते हैं।
जी।
और आपने अभी बात की डिप्लोमा कोर्सेज़ के बात की।
डिप्लोमा कोर्सेज़ के बारे में कि क्या-क्या डिप्लोमा कोर्सेज़ अवेलेबल है जिसमें अगर हम philosophy के साथ में अगर करें तो हमारी जो पकड़ है और हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो और ज़्यादा डाइवर्स हो सकें।
एक तो जो सबसे ज़्यादा आजकल पॉपुलर है वो आजकल योग से संबंधित कोर्सेज़ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं और इसकी हर जगह बहुत ज़्यादा डिमांड है, हर जगह इसके पद निकल रहे हैं और सभी जगह कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में योगा के डिप्लोमा कोर्सेज़ इंट्रोड्यूस किए गए हैं।
हुँ। जी।
तो चूँकि यो philosophy ऑफ योग जो है, योग दर्शन भारतीय दर्शन का ही एक संप्रदाय है, उसका ही एक स्कूल है, तो जो दर्शन शास्त्र की पढ़ाई करके और तब ये डिप्लोमा कोर्स अगर योग में करते हैं विद्यार्थी, तो वो उसमें बहुत ही अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आज के समय में हो सकती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
चूँकि स्कूल इत्यादि में भी योग टीचर की, योग प्रशिक्षक इत्यादि की बहुत आजकल डिमांड देखने में आ रही है।
हुँ, हुँ। जी।
तो दर्शन शास्त्र का ही ये योग दर्शन तो दर्शन शास्त्र की ही चीज़ है, तो इसलिए वो निश्चित रूप से उन्हें बेनिफिट होगा।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। अ, जैसा कि philosophy एक ऐसा विषय है जहाँ हम अपने अ, जो ह्यूमन एस्पेक्ट है उस पे बात करते हैं, जो हमारा माइंड एस्पेक्ट है उस पे बात करते हैं, जो हमारा एक अच्छा बिहेवियर है, लव है, विज़डम है उस पे बात करते हैं। तो हम चाहेंगे कि अ, हम ये जानना चाहेंगे कि क्या मतलब मेरिट के अलावा यानी सब्जेक्टिव नॉलेज के अलावा और क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए एक स्टूडेंट में, जिससे कि वो जो इस फील्ड में है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक्सप्लोर कर सकते हैं और काफ़ी आगे तक जा सकते हैं। ऐसे कुछ एथिकल क्वालिटीज़ या फिर ऐसे कुछ पॉजिटिव एटीट्यूड्स अगर ऐसे कुछ जनरेट करने पड़ते हैं तो आप प्लीज़ हमें बताएँ।
मैं ये कहना चाहूँगी कि philosophy की पढ़ाई के लिए वो पहले से कोई ऐसी क्वालिटीज़, इथिकल क्वालिटीज़ इत्यादि की जो आपने बात की, उसकी आवश्यकता नहीं है, बल्कि इस पढ़ाई से ही वो विकसित हो जाएगी उनमें।
हम्म। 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 जी।
लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आप चिंतनशील व्यक्ति हैं तो दर्शन शास्त्र आपके लिए बहुत अच्छा विषय है।
हम्म। जी।
अगर हम आप चिंतनशील हैं और अपने आसपास की चीज़ों पर अपनी एक स्वतंत्र राय रखते हैं तो philosophy एक बहुत अच्छा विषय है, इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं।
हम्म। तो जैसा कि अगर आपने बोला कि पढ़ाई के दौरान ही इसमें कुछ-कुछ जो स्किल्स होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं, तो हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को पता हो कि ऐसे कौन-कौन से जो स्किल्स हैं जो कि डेवलप हो जाते हैं, आप प्लीज़ उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दें।
वो मैंने बताया कि चूँकि इसके अंदर हम लॉजिक की पढ़ाई करते हैं, इथिक्स इत्यादि जो हैं वो दर्शन शास्त्र की शाखा है, तो तर्क कौशल दर्शन शास्त्र की पढ़ाई के द्वारा तर्क कौशल विकसित होता है, संप्रेषण क्षमता विकसित होती है, विश्लेषणात्मक कौशल विकसित होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो आजकल हम कह सकते हैं पत्रकारिता के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में, लॉ इत्यादि के लिए और यहाँ तक कि ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए भी इन ये सभी चीज़ें अपरिहार्य होती हैं।
हम्म। हम्म।
तो दर्शन शास्त्र की पढ़ाई के द्वारा इन सभी क्षेत्रों में बेहतर प्रदर्शन किया जा सकता है।
जी। जी। अ, जैसा कि हम आजकल देख रहे हैं कि हमारे आसपास हो, चाहे वो नेशनल लेवल हो या फिर ग्लोबल लेवल हो, किसी भी स्तर पे हो, हर जगह कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा है। चाहे वो आप फैमिली इश्यूज़ की बात करें, सोसाइटल इशू की बात करें, इंटरनेशनल इश्यूज़ की बात करें, तो क्या philosophy के ज़रिए हम क्या सोसाइटी में जो इतने इश्यूज़ कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, क्या हम अपने माइंड, जैसे कि इसमें माइंड स्टेबिलिटी की पढ़ाई होती है, तो क्या हम इन सब कॉन्फ्लिक्ट पे भी कुछ इसके कंट्रीब्यूशन है philosophy के?
देखिए, जो मैंने दर्शन शास्त्र कहा कि भारतीय परिप्रेक्ष्य में यह दर्शन शास्त्र है, तो दर्शन शास्त्र का जीवन हमारे का संबंध हमारे व्यावहारिक जीवन से ही है, क्योंकि हमारे यहाँ दर्शन का जन्म ही हमारी व्यावहारिक जीवन की समस्याओं के समाधान के लिए ही हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मनुष्य के दुखों को दूर करने के लिए ही आपने महात्मा बुद्ध को पढ़ा होगा, जो बौद्ध धर्म, जैन जैन धर्म इत्यादि सभी जो आए, इन सबों का संबंध जो है हमारे व्यावहारिक जीवन से ही है।
हम्म।
और भारतवर्ष में दर्शन जो है वो हमारे जीवन को समृद्ध बनाने के लिए ही दार्शनिक चिंतन हमारे यहाँ हुआ है। और आप अगर भारतीय इतिहास पर भी अगर आप दृष्टि डालेंगे तो बहुत सारे दार्शनिक हुए हैं, विचारक हुए हैं, जिन्होंने अपने समय के समाज को प्रभावित किया है। चाहे हम आदि शंकराचार्य की बात करें या बुद्ध की बात करें, महावीर की बात करें, या हम आगे आकर विवेकानंद, अरविंदो की बात करते हैं, महात्मा गांधी की बात करते हैं, इन सबों ने अपने समसामयिक समाज पर प्रभाव डाला था। विवेकानंद ने तो वैश्विक पटल पर भारतीय दर्शन, भारतीय चिंतन का परचम फहराया था, हम सभी जानते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये दर्शन शास्त्र तो एक ऐसा विषय है जो हमारे जीवन से संबंध रखता ही है।
जी।
और योग दर्शन आप जानते ही हैं आजकल इसकी जो एक स्टेप है, योग दर्शन का संबंध भी हमारे व्यावहारिक जीवन की समस्याओं के समाधान के लिए ही हुआ है।
हम्म। हम्म।
हम सभी केवल योग के आसनों के बारे में जानते हैं, लेकिन वह जो आसन जो बहुत प्रचलित रूप में देश और विदेशों में हो चुका है, वस्तुतः वह सिर्फ एक आयाम है अष्टांग योग का। और उससे पहले जो है यम और नियम इत्यादि जो उसके अष्टांग योग के आठ अंग हैं, जिनमें यम नियम उसके बाद आसन आते हैं। यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि अष्टांग योगा कहलाते हैं।
जी।
तो जो आसन है योग के, उससे पहले जो यम और नियम की योग दर्शन में बात की गई है, उसमें हमारे व्यावहारिक जीवन, सामाजिक जीवन की समस्याओं का समाधान छिपा हुआ है।
जी। अ, बिल्कुल मैम जो हम्म।
चूँकि यम और नियम के द्वारा हमारे सामाजिक कर्तव्यों का निर्धारण किया गया है, जिसके द्वारा हम वैयक्तिक रूप में और सामाजिक जो भी परेशानियां हैं उनका समाधान हम इसमें देख सकते हैं।
जी। जी।
क्योंकि आपने कहा कि आज का समय, हम जानते हैं कि आज ये एक संकट के युग से हम गुजर रहे हैं, अनिश्च अनिश्चितताओं का दौर है।
हम्म। हम्म। जी।
हमारी पीढ़ी जो है बहुत विचित्र आदर्शों इत्यादि
जी।
को मान रही है और विचित्र जीवन दर्शन आजकल विकसित हो रहा है।
जी।
तो इन सभी इस संकट के दौर में जो जितनी भी परेशानी है, वो हमारा दर्शन यह मानता है कि ये जो हमारी मानसिक अवस्था की जो विकृति होती है, उस वही हमारी कष्टों की जड़ है, है ना।
हम्म। हम्म।
हमारी जो चित्तवृत्ति होती है, हमारी मानसिक वृत्ति होती है, उसकी विकृति और उसी की शांत शांति और उसकी शुद्धि ही योग दर्शन के शुरुआती जो सोपान है उसी का उपाय बताया गया है।
जी।
तो अगर हम इसे आत्मसात करें और जीवन में उतारें तो क्रमशः जरूर ही सुधार होगा और निश्चित हम एक बेहतर जीवन और बेहतर समाज का निर्माण कर सकते हैं।
हम्म, हाँ। जी। जी। मैम जैसा कि philosophy एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कि पूरे तरीके से बिहेवियर और सब के बारे में हम जानते हैं, तो हम चाहेंगे कि आप अंत में हमारे जो भी बच्चे हैं, जो भी ऐसे बच्चे जो कि philosophy की पढ़ाई कर रहे हैं या आगे करना चाहते हैं, उनके लिए दो चार एडवाइजेज आप दें।
हाँ, इनके लिए मैं ये सलाह देना चाहूँगी कि इस विषय से लोग थोड़ा-सा कभी-कभी घबरा भी जाते हैं कि यह बहुत गंभीर गंभीर विषय तो ये है ही कि बहुत जटिल है या समझ में आने वाला नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी-कभी शुरुआत में ही लोग कभी-कभी नहीं समझ पाते हैं बच्चे, तो ये थोड़ा गंभीर विषय तो है, लेकिन जब आप थोड़ा पेशेंस रख के और जब इसके मूलभूत चीज़ों को थोड़ा पढ़ लेंगे तो फिर इसमें आपको आनंद भी आने लगेगा।
हम्म। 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 जी।
यह बहुत ही रुचिकर विषय है, इसके लिए किसी बैकग्राउंड की आवश्यकता नहीं है।
जी, बिल्कुल मैम। मैम आप इतना इतना अच्छे से इस विषय के बारे में हमें जानकारी दी, जो कि इतना ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक और अपॉर्चुनिटी से भरा हुआ सब्जेक्ट है, जो आगे जाके बहुत ज़्यादा ज्ञान देने वाला है। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे इस कार्यक्रम में आई और हमारे दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारे जो भी दर्शक होंगे उनको आज इस philosophy के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला होगा और साथ ही उनके बहुत सारी जो मिथ होंगे वो उनके क्लियर हो गए होंगे। इसी आशा के साथ अब हमें इजाज़त दीजिए, मिलेंगे हम आपसे अगले प्रो, अगले प्रोग्राम में एक नए विषय के साथ और उसके अनेक दिशाओं के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जोहार।